हालो और वेलकम फ्रेंड्स हमारे एक फ्रेंड है संदीप कुमार जी तो सिविल इंजिनियर है मुंबई में तो ऐसे ही एक सवाल पूछते रहते हैं वो कभी-कभी उन्हें एक्सल पर डेटा बनाने के लिए जरुवत पढ़ती है तो कभी-कभी पूछ लेते हैं वो तो उन् क्या हो सकता है एक्सल में जी हां हो सकता है तो चलिया यह इसको शेयर करता हूँ कि हम कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले Microsoft Excel को open कर लेना है आपको तो यहां पर देख सकते है Microsoft Excel मैंने पहले से open कर रखा है यहां पर देख लीजी आप यह देखिए तो यह Microsoft Excel open है और यहां पर formula भ और फिर grade को calculate करने के लिए nested if का प्रयोग किया है और फिर यहाँ पर भी nested if का प्रयोग कर लिया है तो अभी हम चाहते हैं कि यहाँ पर जब हम जाएं तो हमें यह formula ना display हो तो इसके लिए क्या करना है इसके लिए हमें कुछ नहीं करना हमें यह data select कर लेना जहां हमने formula लगा आप यहाँ पर paste special पर आता हूँ तो देखिए paste special में तमाम चीज़े आपको दिखाई पढ़ेंगे यह देखिए तो यहाँ पर अभी क्या दिखाई पढ़ रहा है आपको यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ तो आपको formula दिखाई पढ़ रहा है यहाँ पर भी आऊंगा तो formula चलिए value बना देते हैं, बस value बना दिया हमने, अब यहां पर आईएगा आप, तो formula गायब, आपका जो data है just का तस रखा हुआ है, लेकिन formula यहां पर नहीं display होगा, क्योंकि हमने इसे बना दिया value, तो इस तरह की tricks वो पूछते रहते हैं, तो नुईत करता हूं कहीं, आपको भ जरूरत हो, तो इससे आपका काम हो जाए, thank you for watching this video.